Hello student, welcome back to Humanities Adda247. This is Anita Sharma, your history mentor. Student, आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं हमारी हिस्ट्री का चैप्टर 11 जिसका नाम है rebels and the राज। ये पूरा चैप्टर 1857 के रिवोल्ट पर बेस्ड है, है ना, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति पर बेस्ड है। तो इस पूरे चैप्टर को हम Mind Map के थ्रू समझने वाले हैं, यानी कि पूरे चैप्टर की रिवीजन हम Mind Map के थ्रू करने वाले हैं, जिससे हमें पूरा चैप्टर समझ में भी आ जाए और एक अच्छी सी रिवीजन जो है वो अपने बोर्ड एग्जाम के लिए लेकर जा सके। क्लियर है? तो इसको समझने के लिए आपको वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है और अगर आप चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम rebels एंड राज का Mind Map. ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, rebels and the Raj revolt of 1857 and it's the representations, right. तो हम क्या करेंगे, 1857 के रिवोल्ट को समझते हैं। तो सबसे पहले इसमें जो आता है how the mutiny begin. Mutiny क्या होता है? म्यूटिनी होता है कि जब एक बहुत बड़ा ग्रुप, लोगों का ग्रुप जो है, पीपल का ग्रुप जो है, वो किसी काम को करने से मना कर देता है तो उसको क्या करते हैं, म्यूटिनी कहा जाता है। ये सिपाही म्यूटिनी कैसे बना? क्योंकि सिपाहियों ने जब एक जो न्यू कार्टेजेस हैं जिस पर काउ और पिगफेट का कोट किया गया था तो उसको यूज करने से मना कर दिया था, इसीलिए इसको सिपाही म्यूटिनीज कहा जाता है, राइट। और ये हुआ था टेंथ में 1857 को मेरठ से, ठीक है, टेंथ में 1857 को मेरठ से ही स्टार्ट हुआ था। अब क्या कहता है, लाइंस ऑफ द कम्युनिकेशन, यानी किस तरह से इसको स्प्रेड किया गया। तो एक, एक जो, आ, जो कैवलरी होती थी, यानी कि एक आर्मी से जो रेजिमेंट होती थी, सेना की टुकड़ियां होती थी, वो एक सेना की टुकड़ी दूसरे सेना की टुकड़ी को किस तरीके से बताती थी कि तो ये रिवोल्ट का स्प्रेड करने का एक तरीका होता था कि अगर जहां से म्यूटिनी स्टार्ट हुई है, है ना, वहां से किसी पर्सन ने, किसी भी सोल्जर ने किसी दूसरी आर्मी को बताया कि यहां पर इस तरह के हमने एक्शन लिया है तो तुम लोग भी वो काम मत करना। तो ये इस तरीके से एक जगह से दूसरी जगह पर बात को ट्रांसफर किया जाता था, राइट। अब क्या आता है, लीडर्स एंड द फॉलोअर्स। तो ये, ये पूरे जो है आपके नॉर्थ इंडिया में, खास करके यूपी बिहार वाले एरिया में बहुत बड़े लेवल पर फैलता है और धीरे धीरे ये बाकी के अदर एरियाज में भी ये पूरी तरीके से स्प्रेड हो जाता है। तो कहां कहां से कौन कौन से लीडर्स ने यहाँ से पार्टिसिपेट किया, तो इसमें कुछ लीडर्स के नाम जो बहुत इंपॉर्टेंट आपसे पूछे जाते हैं। जैसे अब अगर हम बात करें कि दिल्ली के जो, दिल्ली से जो लीडर, जो लीड, लीडर बनाना जिन्होंने एक्सेप्ट किया था वो थे बहादुर शाह जफर। तो दिल्ली से कौन लीड कर रहे थे? बहादुर शाह जफर लीड कर रहे थे, है ना। झांसी से कौन कर रही थी? लक्ष्मीबाई कर रही थी। इसी के अलावा कानपुर से नाना साहिब थे, आरा बिहार से राजा कुंवर सिंह थे, और अवध से कौन थे? ब्रिजेश कादिर थे, राइट। और लखनऊ से कौन थे? बेगम हजरत महल। तो इस तरीके से आप कुछ एक लीडर्स के नाम यहाँ पर लर्न कर लीजिए ताकि आपके जो लीडर से क्वेश्चन आएंगे तो आप वहां से उसको ठीक कर सको। नेक्स्ट आता हमारा रूमर्स और प्रोफेसिस। तो ये रूमर्स और प्रोफेसिस इसमें बताया गया है कि किस तरीके से जो काउ और पिगफेट को लेकर के जो रूमर्स बना हुआ था, अफवाह फैली हुई थी, क्या वो सच थी वो नहीं थी। तो ये बताया जाता है कि वो जो मेन रीजन था वो था न्यू कार्टेजेस को यूज करने से इनकार करना, है ना। वो क्यों इनकार किया गया था? क्योंकि उसमें काउ और पिग फैट, गाय और सुअर की चर्बी के लेप से बने कारतूसों को यूज किया जाता था। नहीं देखा था कि ये सच था या क्या था, जस्ट एक रूमर था, एक अफवाह थी। साथ साथ में ये भी रूमर्स बना हुआ था कि काउ और पिग फैट की बोन्स का, काउ और पिग, पिग की बोन का पाउडर बना करके आटा वगैरह में भी सेल किया जाता है जो मार्केट में बिकता है। तो इस तरीके से वो उनको धर्म से उनसे अलग कर देंगे और वो उनको क्रिश्चियन बना देंगे। तो ये क्या था, ये रूमर एंड प्रोफेसिस में आता है। Why the people believe in the rumour, तो जो भी सोसाइटी के अंदर जिस टाइम पर जो बातें चल रही होगी करंट में, लोग उसी पर विश्वास ज्यादा करेंगे, उससे रिलेटेड किसी भी बात पर, है ना। तो जल्दी ही जब ये बातें बताई गई थी कि किस तरीके से काउ और पिगफेट का, अ, जो है वो, अ, कोटेड किए हुए कारतूसों को यूज करके उनको उनके धर्म से अलग किया जाने था, तो इसी तरीके से वो आटा वाला एग्जाम्पल भी दिया। और साथ साथ में जो वेस्टर्न एजुकेशन सोसाइटी में लेकर आ रहे थे, बहुत सारे के लॉज जो थे वो इन्होंने इंपोज कर दिए थे, सती सिस्टम को अबॉलिश कर दिया था, विडो रीमैरिज का एक्ट पास कर दिया था। तो ये सारी चीजों को देख करके लोग जो है, जो भी रूमर्स बन रहे थे उन पर विश्वास बहुत जल्दी कर लेते थे। नेक्स्ट पर आता है हमारा क्या, अवध में रिवोल्ट। तो अवध में रिवोल्ट कैसे होता है कि अवध के जो नवाब थे वाजिद अली शाह, लोग उनको अपने भगवान की तरह से मानते थे, है ना। तो अवध को ये लोग एक्वायर करना चाहते थे, तो अवध को एक्वायर करने के लिए उन्होंने क्या-क्या तरीके अपनाए। तो अवध को क्यों कैप्चर करना चाहते थे, क्योंकि अवध उस टाइम का बहुत ही प्रॉस्पर एक स्टेट माना जाता था। इसकी सॉइल की फर्टिलिटी कॉटन और इंडिगो की कल्टीवेशन के लिए बहुत अच्छी मानी जाती थी और इनसे उनको बहुत ज्यादा प्रॉफिट हो सकता था, इसीलिए वो अवध को कैप्चर करना चाहते थे। 1851 के अंदर लॉर्ड डलहौजी ने एक स्टेटमेंट बोली थी, a cherry that will drop into our mouth. तो ये किसने बोली थी, लॉर्ड डलहौजी ने। और लगातार 5 साल तक, अ, इस पर काम करने के बाद 1856 में अवध को कैप्चर करने में ये कामयाब हो जाते हैं, सक्सेस हो जाते हैं। तो जब अवध के नवाब को वहां से डीथ्रोन करके कलकत्ता भेजा जा रहा था, तो ये जो सीन था उसके लिए कहा गया है कि, अ, the life was gone out of the body. तो ऐसा लग रहा था शरीर से उसके प्राण निकल गए हैं। तो ये जो स्टेटमेंट थी ये कंटेम्प्रेरी राजाओं ने बोली थी, क्योंकि इस तरह का सीन उन्होंने देखा था। नेक्स्ट पर आता है फिरंगी राज एंड, अ, फिरंगी राज and the end of the world. अब हम क्या करेंगे, दोनों हिंदू मुस्लिम यूनाइट होकर के, जब एक होकर के और इन अंग्रेजों का सामना करेंगे, इन फिरंगियों का सामना करेंगे, तो जल्दी ही हम अपना राज जो है वापस लेकर आएंगे और इन फिरंगियों को यहाँ से भगा देंगे। तो फिरंगी राज एंड हो जाएगा और हमारा खुद का राज यहाँ पर आने लगेगा। सब्सिडी अलायंसेस क्या होते हैं? सब्सिडी अलायंसेस का मतलब होता है सहायक संधि। अब सब्सिडी अलायंसेस को जिस भी राजा, जिस भी राजा ने इसको एक्सेप्ट कर लिया था तो उसको अंग्रेजों की तरफ से कुछ टर्म एंड कंडीशन दी गई थी जिनको उनको मानना होता था। बदले में ये भी लोग श्योरिटी, श्योरिटी दिया करते थे कि अब तुम्हारे राज्य पर किसी तरह से कोई भी नुकसान जो होगा, किसी तरह की कोई भी प्रॉब्लम आएगी तो उसको हम पहले फेस करेंगे, है ना। तो ये जो टर्म एंड कंडीशन थी सहायक संधि की, उसमें ब-, बताया गया था कि जो भी राजा इस संधि को एक्सेप्ट कर लेता है तो उसको अपनी आर्मी डिसबैंड कर दी होगी, उसकी आर्मी को डिसबैंड कर दिया तो थोड़ी बहुत जो भी आर्मी लगाई जाएगी तो वो उनके खुद के अपने सोल्जर्स होंगे, ज़्यादा सोल्जर्स ब्रिटिशर्स होंगे और कम सोल्जर्स इंडियन होंगे, तो उनका जो खर्चा जो भी होगा वो क्या करेंगे, वो पर्टिकुलर राजा ही पे किया करेगा, उनको सैलरी देना, उनका रहना खाने का खर्चा है ना, तो ये सारा सब्सिडरी अलायंसेस के। इसके अलावा राजा जो भी कुछ काम करेगा वो ब्रिटिशर्स की परमिशन से करेगा, ठीक है। और ब्रिटिशर्स की तरफ से अश्योरिटी दी गई थी अब तुम्हारे ऊपर कोई भी प्रॉब्लम आएगी उसको फेस हम करेंगे पहले, तो तुम्हारे इंटरनली और एक्सटर्नली जो अफेयर्स होंगे उनको हम देखेंगे, तो अब तुम बेफिक्र होकर के और अपने राज्य पर रूल कर सकते हो, राइट। तो इस तरीके की सब्सिडरी अलायंसेस थी। सो, इसके अलावा एक और यहाँ पर पॉलिसी थी जिसको कहा जाता है डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स। इसके थ्रू जो है जिस भी राजा रानी का मेल सक्सेसर नहीं होता था, पुत्र अधिकारी नहीं होता था, उसके राज्य को उसमें उसके मिला लिया जाता था। तो ऐसे इस डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के थ्रू उन्होंने काफी सारे राज्यों को हड़प लिया था, जिसको कहा जाता है हड़प की नीति। So what the rebels wanted, rebels क्या चाहते थे? Rebels चाहते थे कि हमें अपना स्वराज लेकर आना है, इन फिरंगी राज को यहाँ से भगा देना है, और इस तरीके से जब हमारा स्वराज आएगा तो पहले की तरह मुगलों के टाइम में हम जैसे रहा करते थे खुश होकर के, वैसे हम लोग जिएंगे, है ना। तो इस तरीके से ये वांट, ये करते थे, rebels चाहते थे। अब आता है, uh, what the rebels wanted में the vision of the unity. तो ये यूनिटी का विजन रखते थे कि जैसे हमने यूनाइट होकर के कितने बड़े बड़ी प्रॉब्लम्स को हमने फेस किया और हम उसमें सक्सेस भी हुए, तो अभी भी वो वक्त आ गया है जब हम यूनाइट होकर के फिरंगियों को यहाँ से हम बाहर निकालेंगे। Against the symbol operation, against the symbol operation के बाद आएगा search for the alternative power. Search for the alternative power की, अ, उसमें बताया गया है कि हम जब ये ब्रिटिशर्स यहाँ से चले जाएंगे तो हम इसके, अ, साथ में ना अपने राज को यहाँ पर जब लेकर आएंगे तो इससे हमारी शक्ति जो होगी, जो पहले की तरह पा-, हम हमारे राजा के पास पावर थी वो दोबारा से आ जाएगी। तो ये हम दूसरा इसका ऑल्टरनेट ढूंढेंगे। तो ये क्या था, search for the alternative power था। अब हम रिप्रेशन करेंगे कि किस तरह से ये जब पूरे, पूरे आपके यूपी, बिहार और ये गुजरात साइड में और ये पंजाब वगैरह में इनमें फैल जाता है, तो यहाँ देखा जाएगा पंजाब में तो खैर नहीं फैला था, हरियाणा तक भी ये फैला था। तो जिन जिन राज्यों में ये फैला तो वहाँ वहाँ पर जो है वो क्या करते हैं, फिरंगी यानी कि जो ब्रिटिशर्स थे उनको सप्रेस करने में किस तरह से कामयाब होते हैं वो बताया गया है। तो इमेजेस ऑफ द रिवोल्ट, तो यहाँ पर रिवोल्ट के इमेजेस दिखाए गए, सेलिब्रेटिंग the, तो रिवोल्ट के इमेजेस को दिखा करके किस तरह से तुम लोग हमारे गुलाम हो, गुलाम होकर रहोगे, इस तरह के पोस्टर्स वगैरह लगा करके उनको थोड़ा सा उनको डीमोटिवेट करने की कोशिश की गई कि तुम देखो तुम ये थे और तुम्हारी जगह यही रहेगी। तो सेलिब्रेटिंग the the, uh, saviours, तो जो भी ब्रिटिश ऑफिसर होता था तो जो इस रिवोल्ट को सप्रेस कर देता था, इंडियन को मार देता था या फिर बहुत सारे इंडियंस का सामना उसने अकेले किया, तो इस जीत का सेलिब्रेशन वो बड़-, बहुत बड़े लेवल पर किया करते थे। और इस तरह से इंडियंस को दिखाते थे कि देखो हम जो है वो तुम्हारी, अ, हार हुई और हमारी जीत हुई, तो इसका एक ग्रैंड सेलिब्रेशन किया करते थे।
English women and the honour of the Britain. तो जिन्होंने भी इंग्लिश वुमेन ने, जिन्होंने रिबेल, रिबेलियंस का सामना किया, वो भी अकेले रहकर बहुत सारे रिबेलियंस को मार गिराया, उसमें से एक थी मिस विलर, तो बाद में उनको ऑनर भी किया गया था। The performance of the terror and the nationalist imagery. अभी हम यहाँ क्या करते हैं, परफॉर्मेंस ऑफ द टेरर, तो इसको सरप्रेस करने के लिए बहुत ही हार्ड पनिशमेंट दी जाती थी रिबेलियंस को, उनको तोप के मुंह के सामने बांध दिया जाता था, फिर उनको ऊपर छक्के उड़ा दिए जाते थे उनके, और सबके सामने मौत के घाट उतार दिया जाता था, फांसी पर लटका दिया जाता था, उनको शूट कर दिया जाता था। तो एक दहशत का माहौल जो है वो बना दिया गया था, लोगों के अंदर एक डर पैदा कर दिया था कि अगर दोबारा उन्होंने इस तरह की हरकत की, एक्टिविटीज की, तो तुम्हारे भी इसी तरह का हश्र होगा जो इनके साथ हुआ है। ठीक है, तो इस तरह से एक दहशत का माहौल बना दिया था, नेशनलिस्ट इमेजिनरीज। तो बाद, बाद में जब ये हमारे बहुत सारे हिस्टोरियन ने कहा कि ये हमारे इंडियंस का ऐसा पहला स्टेप है जो कि हमारे स्वतंत्रता के लिए इसको उठाया गया था, है ना। तो इसके नेशनल इमेजनरीज यानी कि बहुत सारे इसके पेंटिंग्स वगैरह बना करके, इसके, अ, जो बैनर्स वगैरह होते हैं उसको बना करके इस तरह से लोगों को मोटिवेट, इंस्पायर किया गया कि देखो साथ मिलकर काम करने से ये होता है। और इस रिबेल, इस रिबेल से, इस रिवोल्ट से ये तो तय हो चुका था कि अब इंडियंस जो है वो अंग्रेजों के खिलाफ अपनी आवाज़ उठाने लगे हैं, तो पहले की तरह से वो दबू दबू टाइप में नहीं रहे हैं। तो इस तरीके से सारी चीज़ें जो है अब वो कहते हैं ना कि हो चुका है आगाज रण का, युग बदलने की तैयारी, तो सेम उसी तरीके से उन्होंने युग को बदलने की तैयारी जो है वो शुरू कर दी थी। अब इस चैप्टर से जितनी टाइमलाइन आती है वो सारी की सारी टाइमलाइन आपको यहाँ पर दी हुई है। 1801 में क्या किया था, subsidiary alliances introduced by the Lord Wellesley in Awadh. तो अवध में इन्होंने क्या किया था, लॉर्ड वेलेजली ने अवध में सब्सिडरी अलायंसेस को 1801 में इंपोज किया था। 1856 में क्या किया था, अवध को एनेक्स कर लिया था। 1856-57 में समरी सेटलमेंट किया, की गई थी। समरी सेटलमेंट क्या होता है कि जिन, अ, जमींदारों से, अ, मतलब किसानों की जमीनों को जो है हड़प लिया गया था तो वापस से किसानों को दे दिया गया था। तो ये क्या हो गई थी, समरी सेटलमेंट हो गई थी। किसानों को वापस देने का इनका एक ही पर्पस था कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा कल्टीवेशन करें, कल्टीवेशन करेंगे तो उनके पास रेवेन्यू ज़्यादा आएगा, इसलिए जमीनों, जमीनों को जमींदारी से छीन, जमींदारों से छीन करके उनको वापस दे दी गई। तो ये समरी सेटलमेंट था जो कि 1856-57 में हुआ था। 1857 टेंथ मई को म्यूटिनी होती है, कहाँ पर, मेरठ के अंदर स्टार्ट हो जाती है। 11 और 12 मई को ये लोग क्या आते हैं, दिल्ली आकर के बहादुर शाह जफर से प्रपोजल, अ, उनके सामने रखते हैं कि वो उनके लीडर बन जाए। Twenty seven, अ, ट्वेंटी टू ट्वेंटी सेवन में, तो इन, अ, 7 दिन के दौरान क्या होता था, सिपाही म्यूटिनी इन अलीगढ़, अ, इटावा, मणिपुर और इटा यहाँ पर फैल जाती है। थर्टीएथ मई को, अ, लखनऊ में राइज होता है ये रिवोल्ट। मई और जून में mutiny turns into the general revolt of the people, तो ये बहुत बड़े लेवल पर फैल जाता है। 30 जून को Britishers suffer defeat in the battle of Chinhat. तो ये चिन्हत का बैटल कब हुआ था, 30 जून 1857 का हुआ था, जिसमें जिसमें ब्रिटिशर्स बुरी तरह से हार जाते हैं ना, और <clears throat> डंका शाह जिन्होंने उनको लीड किया था, है ना, और दूसरी तरफ कौन थी, आर्मी थी किसकी, ब्रिटिशर्स की, जिनको बुरी तरह से हरा देता है, ठीक है। उसके बाद ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर को British officers under the Havelock the Outram enter the residency in Lucknow, तो वो लखनऊ जाकर इस रिवोल्ट को सप्रेस करते हैं। जुलाई 1857 में Shahmal killed in the battle, तो ये वही शाहमल हैं जो कि रिवोल्ट में पार्टिसिपेट कर रहे थे, तो इनको बैटल के अंदर किल कर दिया जाता है ना। तो 1858 जून के अंदर Rani Lakshmibai killed in the battle, तो वो भी युद्ध में मारी जाती है। तो ये पूरा का पूरा टाइमलाइन है, इस टाइमलाइन से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई। और अगर आप सीयूईटी की तैयारी कर रहे हैं, प्रिपरेशन कर रहे हैं और एक अच्छा स्कोर पाना चाहते हैं, तो आप हमारे प्रीमियम बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं। प्रीमियम बैचेस को ज्वाइन करने से आपको आपका सीयूईटी का स्कोर जो है वो बहुत अच्छा आप पा सकते हैं, जिसके बिहाफ पर आपको ड्रीम कॉलेज के ड्रीम यूनिवर्सिटी में आपको जो है एडमिशन मिल जाएगा, ठीक है। तो पार्टिसिपेट करने के लिए और मैक्सिमम स्कोर करने के लिए आप एक बेहतरीन तरीके की जो तैयारी करके जाएंगे वो यहाँ पर हमारे प्रीमियम बैचेस में कराई जा, जाती है। तो अगर आप अच्छा स्कोर पाना चाहते हैं तो आज ही आर्ट्स का, कॉमर्स का, साइंस का और लैंग्वेज जीटी के कोर्सेज को, प्रीमियम बैचेस को ज्वाइन करके आप इसमें एनरोल कर सकते हैं। एनरोल करने के लिए और मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए कूपन कोड यूज कर सकते हैं वाई फोर एट नाइन। इसको कैसे एनरोल करना है, तो आपको सबसे पहले जाना है कहाँ पर, अड्डा 247 की एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के साथ में आपको क्या करना है, इस तरीके से ऑल, अ, यहाँ पर कोर्सेज का एक, अ, विंडो आएगी। उसके बाद यूजी पीजी एंट्रेंस पर क्लिक करना है, यूजी पर क्लिक करना है, देन आर्ट्स पर क्लिक करना है और ये रहा आपका आर्ट्स का महापैक। और इसको ज्वाइन और उसको बाय नाउ करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर बाय नाउ करने के लिए आपको यहाँ पर Y four eight nine coupon code लगाना है, जिसके बिहाफ पर आप जैसे इसमें एनरोल करोगे वेरी नेक्स्ट डे जो है आपकी प्रिपरेशन जो है, अ, स्टार्ट हो जाएगी, क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगे। इसमें लाइव, अ, सेशंस और आपके रिकॉर्डेड सेशन और आपके पीडीएफ, मॉक टेस्ट, पीवाईक्यूज वगैरह सब कुछ आपको दिए जाएंगे, जिससे कि आप सीयूईटी की एक अच्छी तैयारी करके जा सकते हैं। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye to all.